राष्ट्रीय ध्वज की शान में हर घर लहराए तिरंगा, मुरारी लाल गोयल। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आह्वान पर हर घर तिरंगा अभियान को सफल बनाने के लिए अखिल भारतीय ग्राहक पंचायत की आवश्यक बैठक सुल्तानगंज की पुलिया स्थित नवज्योति बिल्डिंग स्थित सेवा भवन में की गई। जिला अध्यक्ष पार्षद मुरारी लाल गोयल ने बताया कि बैठक में तय किया गया है कि ग्राहक पंचायत के पदाधिकारी सभी सम्मानित सदस्य आजादी के इस महापर्व को, स्वतंत्रता दिवस को धूमधाम से मनाएंगे। साथ ही शहरवासियों को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर अपने घरों, प्रतिष्ठानों, कार्यालय पर अपनी आन बान शान राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा फहराने के लिए प्रेरित भी करेंगे। बैठक में सुमन गोयल, महामंत्री प्रदीप लूथरा, सत्येंद्र पाठक, विजय वर्मा, अशोक कुमार सबनानी, डॉक्टर मनिंदर कौर, अंजू दहलानी, अनवारी लाल अग्रवाल।
अखिल भारतीय ग्राहक पंचायत जिला इकाई आगरा के तत्वाधान में पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस के स्वतंत्रता दिवस के पावन पर्व पर आज ये बैठक यहाँ संपन्न हो रही है, जिसमें आज सभी हमारे ग्राहक पंचायत के पदाधिकारी, हमारी बहनें महाशक्ति, सभी ने ये संकल्प लिया है कि पंद्रह अगस्त के उत्सव को बहुत धूमधाम से मनाएंगे, क्योंकि ये उत्सव हमारी आन है, हमारी शान है, हमारी बान है। माननीय प्रधानमंत्री जी के आह्वान पर हर घर तिरंगा, घर घर तिरंगा का जो आयोजन पूरे देश में, पूरे राष्ट्र में, इसको सफल बनाना है और हर जन जन को इस आयोजन में अपनी सहभागिता प्रकट करनी है। हम सबको जागरूक भी करेंगे। हमारे पूरे अखिल भारतीय ग्राहक पंचायत के सभी पदाधिकारी लोगों को अवेयर करेंगे, जागरूक करेंगे कि अपना थोड़ा सा योगदान इस राष्ट्र के इस पर्व के लिए दें। घर पर भी तिरंगा लगाएं, प्रतिष्ठान पर भी लगाएं, जहां भी संभव हो सके इस तिरंगे को शान से लगाएं और इसकी हिफाजत भी करें, इसका कहीं दुरुपयोग भी ना हो। और इस पर विशेष इस बात का ध्यान रखें कि प्लास्टिक के झंडे का उपयोग ना करें, कपड़े का झंडे का उपयोग करें, क्योंकि ये हमारा शान है, आन है, बान है, हमारी प्रतिष्ठा है, सब कुछ।
मैम परिचय दीजिए।
सुमन गोयल, ग्राहक पंचायत की अखिल भारतीय ग्राहक पंचायत द्वारा आयोजित बैठक की गई। उसमें पंद्रह अगस्त के विषय में सभी पदाधिकारियों को बताया गया कि हमें किस तरह से मनाना है और इसे किस हर्ष और उल्लास से मनाना है, क्योंकि पंद्रह अगस्त एक हमारे देश की आज़ादी का दिन है। जिस तरह से हम हर त्यौहार को मनाते हैं, दीपावली हो चाहे कोई भी त्यौहार हो, दीपों से सजाते हैं। तो जिस तरह से माननीय हमारे मोदी जी ने जो एक हर साल जो है वो इसका आह्वान करते हैं कि हर घर तिरंगा होना चाहिए, घर घर में तिरंगा फहराना चाहिए, क्योंकि ये हमारे भारत की शान है।
और हमारे भारत का ये एक प्रतीक भी है। इससे मालूम पड़ता है कि हम भारतवासी हैं। तो हमें हर घर में तिरंगे को फहराना चाहिए और पंद्रह अगस्त को हर घर में, हर चौराहे पर, हर गली में, सभी जगह इस पर्व को मनाना चाहिए। और सभी से मैं ये कहना चाहूँगी कि इसकी सम्मान करें। ये ध्वजा है, ये हमारी तिरंगी, तीन कलरों की, हरी, ऑरेंज और सफ़ेद, और जो बीच में जो चक्र है वो जिस तरह से सुदर्शन चक्र था श्री कृष्ण जी का, उसी प्रकार है। ये हमारे पूरे भारत को संभाल करके रखता है और हमारे पूरे भारत की पहचान है। मैं यही कहना चाहूँगी कि पुनः इसको अपने इस तिरंगे की जो सम्मान से रक्षा करेगा और सम्मान से सुरक्षा करेगा, वो हमेशा जिस तरह से वीर हमारे आ, लिए लड़ करके सरहदों पर अपनी जानें दे देते हैं, मैं उन माओ को सलाम करती हूँ। ऐसे ही सपूत हर माँ के लाल पैदा हों और हमारे देश की रक्षा कर सकें। जय भारत, जय भारत, जय तिरंगा।
जी हाँ, परिचय दे रहे। मैं doctor Maninder Kaur, professionally R B S degree college में प्रोफेसर हूँ कॉमर्स विभाग में, और अखिल भारतीय ग्राहक पंचायत की मैं सदस्य हूँ। और आज हम लोग पंद्रह अगस्त जो हमारी देश का आज़ादी का दिन है, उसको हम बड़े धूमधाम से मनाने के लिए पहले से ही पूरी तैयारियां कर रहे हैं। जैसा कि मोदी जी ने आह्वान किया है कि हर घर तिरंगा होना चाहिए, तो हम ये आज संकल्प लेंगे कि कोई भी घर या प्रतिष्ठान ऐसा ना बचे जहाँ पर ये तिरंगा ना लगाया जाए। और ये तिरंगा ही हमारी पहचान है। आपने देखा होगा कि किसी भी देश में जब लोग लोगों की आइडेंटिटी दिखानी होती है तो तिरंगा, भारत का तिरंगा वहाँ लगाया जाता है। तो हम तिरंगा है तो हम हैं, और तिरंगा नहीं तो हम भी नहीं। हमारे धर्म, जातियाँ, ये सब बात में है। पहले हमारा देश है, हमारा तिरंगा है, जिसको लगाने के लिए हमारे कितने सपूतों ने जान दे दी। तो इस तिरंगे को आज़ादी तो हमें दे दी उन्होंने, मगर इस आज़ादी को हमें बचा कर रखना है और संभाल के रखना है आज़ादी को, और तिरंगे का पूरा पूरा सम्मान करना है। और मैं ये सभी से निवेदन करना चाहती हूँ कि जो भी तिरंगा लगाए अपने घर में या प्रतिष्ठान पर, फिर उसको उसी जिस सम्मान के साथ वो लगा रहा है उसी सम्मान के साथ शाम को उसको उतार के अपने घर में।
मैं सत्येंद्र पाठक, जिला उपाध्यक्ष, अखिल भारतीय ग्राहक पंचायत, सभी को हमारे राष्ट्रीय पर्व पंद्रह अगस्त की शुभकामनाएं अभी से प्रेषित कर रहे हैं हम। और आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के उस आह्वान को हम सभी लोग उस संकल्प को पूरा करने के लिए घर घर तिरंगा, हर घर तिरंगा को आगे बढ़ाने के लिए आज की बैठक कर रहे हैं। और सभी से निवेदन है कि इस राष्ट्रीय पर्व को पूर्ण हर्षोल्लास के साथ मनाएं और इस तिरंगे का पूर्ण सम्मान करें। जिस सम्मान और शान का ये प्रतीक है, उसी सम्मान और शान से इसको ध्वजारोहण करें और उसी सम्मान और शान से इसको उतार कर अवश्य सुरक्षित सहेज कर रखें, जिससे कि आगामी वर्षों में इसको पुनः हम लोग इसी तरीके से इस्तेमाल कर सकें। अगर कहीं भी सड़क पर या कहीं भी ऐसे स्थान पर तिरंगा पड़ा हुआ दिखाई देता है तो ध्वजारोहण से ज़्यादा हमारी ये जिम्मेदारी है कि उसको उठाएं और सुरक्षित उस स्थान पर लगाएं जहां की उस तिरंगे की अहमियत है और उसकी शान है।